आपका रियायते भी सरकार ने बढ़ाई हैं कुछ जो पहले बारा बजे तक थी अब कम से कम पांच बजे तक हो गई आप क्या कहना चाहेंगे क्या सोचते हैं आपका रियायते दी गई हैं योगी जी को आप क्या कहेंगे क्या ये आपका रियायते हैं योगी जी को आपके पूरी मार्केटर पनीशर के लखड़ी के सोडूं का माला है कोई भी बच्चा भान देखना का बाकी इस एद पर क्या संदेश दे रहे हैं लोगों को क्या कहना चाहरें बस अपनी तो गई जो मारत मेहना है रमजान का मेहना है सब अपने घरों में नमाज पढ़ रहे हैं योगी जी योजी नह दे रहे हैं बता रहे हुनके मुताबिक चल लें यह कर सके और क्या रखकाब क्या करें अब रोजगार खतम होगा आप खरीदारी करते थे या नए कपड़े या शौपिंग कर रोजगार है कहां से देंगे रोजगार अब रोजगार अब उपर वाला कोई रोजगार खोल लगए जो देंगे इस बार इस बार जो माहूल है बहुत खराब है छुप ब्यमारी फैलत लही है तो इद बखराये यह कोई भी तेवार है शीव राजरी है कोई भी नहीं होगी । फिलाहल तो निबत्नार इस बारस निबतना है यिदो कुई भी ने इजभार खारीदारी कुछ करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, अभी लोगों को खाने के लिए देना है, अभी खरीदारी कुछ नहीं करेंगे, इस एद पर इद करना ही नहीं है, इद है साथगीस है, नमाज पढ़ेंगे घर पर, तो इद है, और इसके लिए कोई परिच्छतिक नहीं करे कुछ नहीं करेंगे एद के लिए हम आरी तो ही जो कुछ आप जो जुम्हा पढ़ रहे हैं अपने घरों में पढ़ो जैसे परदान मंतरी नका जुम्हा घर पर पढ़ो नमाज घर पर पढ़ो यह सारा पहला खाना पीना तो जो भी आज जैसा कैसा आफ पर वाले देहरा हम ख कि आपदा का टाइम है घर से निकलना मुश्किल है किसी के बास आना जाना कुछ भी नहीं होगा इसी ते और साथगी से मनाएंगे कोई परचैसिंग कोई परचाइज कुछ भी नहीं करेंगे बाजार से जो है थोड़ी सी रियायते मिली है जो बारा बजी तक का वक्त होता कि इस कोरोना की लड़ाई से जो परोना बीमारी को भाने के लिए जो लड़ाई देश लड़ रहा है उसमें आप किस तरह से सरकार के कदम या प्रदानमंत्री मोधी की उत्तरप्रदेश के सीम योगी का कैसे कदम है क्या इसमें और ज्यादा कुछ उन्हें सुदार करना च पंदरा से बीज दिन पहले दी जानी चाहिए थी आप क्या रहे हैं यह जो हमारे अभी दो मेंने लगा दिया है कंटीनू कर रहे है इतना टाइम लगा दिया है इस से लड़ने के लिए फिक कंट्रॉल में नहीं आ रहा है लेकिन यह तो पुरा पश्यान तो लगया हुए लेकिन स्रकाइब कुरे परियास कर रही है इसको खतम करने के लिए तो जड़ा कुछ और आदमी कारोबार मा कुछ ले सिल लग जा अब सुबह से पढ़र गराज से घरमा पढ़े सारा दिन हो जा क्या काम करेगा इसमा बतो क्या करने मजदूर आदमी पीछ के रह गया लेबर ती बिहार से आई वी थी वापस चले गए हैं अभी हमको दिक्क्त दिया आएगी कि अब को लेवर नहीं काम करने के लिए और जो हमारा माल बाहर सप्लाई होता था वह उतनी लेवर सप्लाई नहीं हो पाएगा क्योंकि एक तो लोगों को प्रसा खतम हो गया है प्र सब्सक्राइब करने के लिए लगवक सब अपने घर चा चुके हैं तो अभी हमको अपने नई अभी यह समझ लिए कि पुनर जलन जिसको बोलते हैं न उस तरह से हम स्टार्ट करना पड़ेगा अपना काम फिर से जीरो से उठना हाँ जीरो से हम लोगों को उठके दुबार है इस अपने काम को अंजाम देना होगा है है हैं लोग के जो एक्सपोर्ट के ओडर थे हम लोग हैं लोग हें अच्छी का काम करते हैं उसमें से 90 परसंट जए कैंसल हो चुके हैं उसका बहुत बढ़ बढ़ा हम लोग को नुखसान हुआ है उसकी बहर पाए के लिए बहुत समय लग जाएगा भी समय लगेगा यानि अभी छह महीं और लगेंगे लग सकता है एक साल भी हो सकते हैं कभी अपने घर में बैठो जैसा कि यहालात हो रहा हैं कि योगी जो काम कर रहा है भी ठीक है सब्सक्राइब कर दो इसलिए हम तो यह करते हैं अपना घर में एद बनाओ और अपना खुशी है अपने गरी में सबके साथ क्या कहेंगे सर उसमें तो हमारे एरिया है यह चोकी शाहदत का एर वाप और स्पोर्ट है वाप किस तरह मीं पता नहीं लग पा रहा है क्या यह सब और साथ दे रहा है का मंतरी ने आज पाँच बजे तक का वंक्त बढ़ा दिया है जो नहीं भाले बारा बजी तक तक था अब किस तरह सब्सक्राइब से नहीं यह पहुत अच्छा थी थी नहीं है मुनकर करते है और यह जतेने भी स्टेट हैं उनसे तो बहतरी है य पुलिश ने भी साथ दिया, कोई अच्छा नहीं है, कोई लड़ा जगड़ा नहीं, मरा पसासन बहुत अच्छा रहा, हमारे योगी जी भी बहुत अच्छा है, पोगराम यहाँ सारनपुर के अंदर बड़ अच्छा पोगराम दिया, खाने पपी उन्हें बहुत अच्छा किसी की खाक है, वो करना नहीं अच्छा नहीं लगता ना, पसासन भी अच्छा साथ दे रहा, योगी जापने भी अच्छा साथ दिया, बजिया थोड़ी सी जड़ा होगरा, एक दूसरे से और मिल लेंगे, इस तरो पर शाधर हमारे बड़ों का पर्मान है, उसको हम पूर करने की हम तो अमान शानती रहा है, हमारे वज़े से दूसरों तकलिव न पहुचनी चाहिए, इस तरो हमारी सरकार कह रहे हम उसका पालन कर रहा है, इद तो सब घर में ही आई या, क्योंकि सारी नमरान की नमाजे आप लॉगडाउन जब से हुआ, जब से घरी में हुआ है नमाज भी सब नमाज घर में ही है, नमाजे ऊ doctr की नमाजे रोजे सब घर पर ही हैं, तो इसलिए इद की नमाज भी घर पे पढ़ेंगे और इस वार इत पर गड़ने की हमेशा हर फिर करते हैं इस लार बहुगा है escaped मेरी सभी भुभल के लिए नहीं से मुसलमान समास से खार्स तूर से अपील है कि कॉछ पता नहीं कब तक चलेगा यह लौग्डाउन पी तो है किया पता नहीं कर लोग प्रदान मंतरी मोधी हुँ या उत्तर परदेश के मुख्या मंतरी योगी किस सरस देखते हैं जो अब तक फैसले लिए गए इस बीमारी को देखते हुए कैसे रहे मैं तो यही कहूंगा कि हमारे परधान मंतरी जी ने बिल्कुल सही पैसला ले आए और जो हमारे उत्तर परदीश के सीम योगी हैं उन्होंने भी बिल्कुल सही पैसले ले रहे अब तक वो सही कदम है सरकारगा और उसको मैं सपोर्ट करना चाहिए उनकी साथ मिलके चलना चा फिर कभी इद की शोपिंग कर लेंगे फिर कभी मना लेंगे इद फिलहाल अपने पैसे को बचाएं और जो किसी गरीब का घर का चूला है वो जलानी कोईश करें